फ्रेंड्स, एक अच्छा इंटरेस्टिंग application सेशन आपके सामने है और ये जो सेशन है ये मैं आपको बता दूं स्टूडेंट्स कि ये बहुत काम का सेशन है। रीजन is only one कि हमें लगता है कि अगर हम resume देते हैं तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा या हम इंटरव्यू के लिए एप्लीकेबल हो जाएंगे। नहीं, आप resume के सामने cover letter जरूर दीजिए, that puts a better impression in the eyes of an interviewer. अब स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूंगा और welcome करना चाहूंगा हमारे थर्ड सेशन में। आज का जो राउंड है हमारा, ये थर्ड सेशन है। आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि फर्स्ट और सेकंड सेशन बहुत इंटरेस्टिंग था, वो था resume के बेस पर, और आज जो हमारा सेशन है that is application के बेस पर। ये जो हमारा थर्ड राउंड है, ये जो वीडियो है आपको बहुत अच्छी लगेगी। अगर आपने फर्स्ट वीडियोस नहीं देखी तो लास्ट ऑफ the links मैं आपको इसके लिंक्स जरूर दूंगा और अपर पार्ट में भी आपको इसके लिंक्स आ जाएंगे, इवन एक्सप्लेनेशन में भी मैं आपको लिंक्स दूंगा। आप कहीं पर भी जाके इसके फर्स्ट और सेकंड लिंक्स जरूर देखिए। ये एक थर्ड पार्ट है स्टूडेंट्स। अब हम चलते हैं स्टूडेंट job application. तो सबसे पहले आप मुझसे पूछेंगे सर क्या job application ऐसे लिखते हैं, क्या ये पैटर्न है? तो मैं कहूंगा नहीं, आज मेरा मोटो आपको पैटर्न सिखाना नहीं है। तो प्लीज आप ये मत समझिएगा कि आज मैं आपको पैटर्न सिखाने आया हूं, क्योंकि मैं पैटर्न आपको ऑलरेडी समझा चुका हूं और आपके पास बहुत अच्छे से पैटर्न है, क्योंकि job application हम ऑलरेडी 50,000 लोगों को दिखा चुके हैं। आप पर्टिकुलर हमने cover letter पे एक application पर अपना वीडियो आपको दे दिया है। आज जो वीडियो है वो उसी को फर्निश करने के लिए, उसके अंदर मैं कहता हूं उसको पॉलिश करने के लिए। अगर आपको चाहिए सर मैं वो वीडियो भी देखना चाहूंगा तो जरूर हम आपको उस वीडियो का लास्ट ऑफ 10 वीडियोस आपको जरूर लिंक देंगे, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। एक्सप्लेनेशन में आपको उसका लिंक दे देंगे, आप जब जाएंगे उसके एक्सप्लेनेशन में तो आपको जरूर उसका लिंक मिलेगा कि application का फर्स्ट पार्ट क्या था सर का, आप प्लीज उसे जरूर देखिएगा। अब हम स्टूडेंट्स, हम जो जिस क्लास के लिए आए आज, हम उसकी शुरुआत करते हैं। देखिए, हमने आज जो application के अंदर जो बातें सीखनी है वो सीखनी है कि उसको पॉलिश कैसे किया जाए, उसको बेस्ट कैसे बनाया जाए। चलिए, हमने स्टूडेंट्स एक बात देखी कि हम application किसे लिख रहे हैं। तो मान लीजिए कोई मुझे application लिख रहा है या मैं किसी को लिख रहा हूं, तो मिस्टर एम के शर्मा को लिख रहा हूं, मिस्टर शर्मा को लिख रहा हूं या फिर मिस्टर एम के। तो प्लीज मिस्टर एम के को मैंने रेड कर दिया है, एप्लीकेबल नहीं है। तो जब कभी आप किसी का नाम लिखेंगे <coughs> आप ये लिखेंगे mister Ram Sharma, mister Ram, mister Sharma लिख सकते हैं, मगर मिस्टर राम अकेला नहीं लिखेंगे। तो वही मैंने इसको रेड कर दिया है। आप कभी भी application लिखे सिर्फ उसका नाम लेकर मिस्टर नहीं कहेंगे, फर्स्ट थिंग। अब स्टूडेंट्स एक और इंटरेस्टिंग बात कि आपके पास दूसरा ऑप्शन भी है कि आप सर और मैडम भी लगा सकते हैं। अब आप कहेंगे सर यहां समझाने वाली क्या बात है, तो समझाने वाली जो मेन बात है वो अब आ रही है कि देखिए जब आप इन लोगों के नेम वगैरह लेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप लिखेंगे your sincerely और your faithfully. School time के बच्चे प्लीज ऑबीडिएंटली लिख सकते हैं, यहां हम ऑबीडिएंटली नहीं लिखेंगे एटलीस्ट जॉब्स के लिए। अब हम चलते हैं कि अगर मैंने लिखा मिस्टर शर्मा या मिस्टर एम के शर्मा, हम लिखेंगे your sincerely, और अगर हम लिखेंगे सर और मैडम तो हम लिखेंगे yours faithfully. Recall this two things. ये हुई ना बात, अब आप समझ गए हैं कि ये पर्टिकुलर पॉइंट मैं आपके लिए क्यों लेकर आया था। अब स्टूडेंट्स कुछ लाइंस है मैं आपको बताना चाहूंगा कैसे आप इंप्रेशन डाल सकते हैं। जब कभी आपने छोटी सी फॉर्मेलिटी कर ली, जैसे आपने सब्जेक्ट लिख दिया, application फॉर the post, ये सब बातें मैंने आपको फर्स्ट application पार्ट के अंदर बताई भी है।
आप उसका लिंक जरूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा स्टूडेंट्स, मैं जो लाइन लिख रहा है hereby offer my candidature for the post of whatever post it is, आपने एक्सप्लेन किया कि मुझे ये एडवर्टाइजमेंट यहां यहां से मिला, I came to know through reliable sources, I came to know through some reliable sources that there is a vacancy for the post of, that there is a vacancy for the post of. जब आपको सब कुछ कह दिया आपने, तो आपने एक छोटी सी लाइन लिखी, I hereby offer my candidature for the post of, और you can say one thing, I beg to offer my services as a candidate. आप लिख सकते हैं। आप कहेंगे सर बैगिंग करेंगे, ये बैगिंग नहीं है, ये एक स्टाइल है, स्टाइल है, अंदाज है स्टूडेंट्स, आपको एक रिक्वेस्ट फॉर्म का अंदाज है। I beg to offer my services as a candidate. अब स्टूडेंट्स आप कहेंगे सर ये जो आज जो आपका जो टॉपिक है इसमें आप क्या डिफरेंट क्या बताने वाले हैं हमें, तो मैं आपको बताऊं स्टूडेंट्स, मैं तीन ऐसी बातें बताने वाला हूं जो आपकी application को बहुत बढ़िया बना देगी। The first thing is, please entertain little bit of your profile while making your application. आप कहेंगे सर प्रोफाइल, क्या मैं अपना प्रोफाइल थोड़ा सा दे सकता हूं? बिल्कुल, आप अपना प्रोफाइल हल्का सा रखिए, it puts a better impression. Sir profile मैं लाऊं कहां से? स्टूडेंट्स आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता है, why should we select you, आता है इसका आंसर? मैंने ये बात आपसे resume को समझाते समय भी बोली थी जब मैंने आपको इसका सेकंड पार्ट कराया था। आज जो पार्ट चल रहा है वो थर्ड पार्ट चल रहा है। तो तब मैंने आपको एक बात बताई थी कि प्रोफाइल कैसे बनानी है, वहां से आप प्रोफाइल बना सकते हैं अपनी बहुत अच्छी। हमें जो सेकंड पार्ट is important रखना है, that what are the key responsibilities in job and what are the skills you are having. तो मैंने आपको कहा था गूगल कीजिए, गूगल आपकी बहुत हेल्प करेगा की रिस्पॉन्सिबिलिटीज ढूंढने में। कभी भी किसी भी जॉब को ढूंढना, what are the responsibilities for this particular job, आपको अबंडेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिल जाएगी। What are skills necessary for, आपको अबंडेंस ऑफ स्किल्स मिल जाएगी। आप कोरिलेट कीजिए आप में कौन सी है और हल्की सी एड ऑन कीजिए अपनी सेकंड पैराग्राफ में। तीन पैराग्राफ के अंदर इंटरेस्टिंगली बांट दीजिए अपने application को, बहुत अच्छा लगेगा। ज्यादा ज्यादा application के अंदर पैराग्राफ बहुत ज्यादा नहीं होने चाहिए। हम बात करते हैं कि लास्ट हमारा जो पैराग्राफ होना चाहिए वो ये होना चाहिए, you have to prove that you are suitable for the post, you have to prove it. आपको प्रूव करना है कि आप इस पोस्ट के लिए सूटेबल हो। अब स्टूडेंट्स ये बातें कैसे करनी है, हल्का सा मैं आपको एग्जांपल्स लाया हूं, मगर इसे प्लीज, इसे मैं कहूंगा आप पर्टिकुलर ऐसा मत मान लीजिएगा कि बेंचमार्किंग लेकर चलें कि नहीं सर इससे अच्छी कुछ भी नहीं है, ऐसा नहीं है। आपके पास शायद इससे भी ज्यादा अच्छी लाइंस हो और मेरे पास भी हो, मगर मैं सिंपल लाइंस लाया हूं क्योंकि हमें जो सुनने वाले बच्चे हैं वो ऐसा नहीं है कि बहुत कुछ जानते हैं, वो ऑर्डिनरी बच्चे भी हो सकते हैं। मैंने कुछ लाइंस लिए student, let us come back. I am young dynamic person with attractive features, बड़ी सिंपल सी लाइन है। I am young dynamic person with attractive features, I have very good command over English as well as Hindi. I have very good command, मेरी कमांड बहुत अच्छी है, English as well as Hindi. I have enclosed my certificate and resume, ये आप जानते हैं कहां लिखना है, बिल्कुल लास्ट। I have enclosed, मैं दे चुका हूं अपना certificates as well as my resume. देखो resume, cv, बायोडाटा क्या डिफरेंसेस है, हम फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट में बहुत अच्छे से जान चुके हैं, हमने बनाना भी सीख लिया था। मैंने फर्स्ट पार्ट के अंदर आपको एक बहुत अट्रैक्टिव resume दिया था, वो resume शायद, वो परफॉर्मा शायद आज तक आपने कभी नहीं देखा होगा, ये मैं गारंटी से कह सकता हूं। आप उस परफॉर्मा को प्लीज देखिएगा। हमारा जो थर्ड पार्ट है, इसका जो फर्स्ट पार्ट है उसमें मैंने वो resume आपको बनाना सिखाया था और इतना अट्रैक्टिव, इतना यूनिक वे था, जो वे आपने आज तक नहीं देखा होगा स्टूडेंट, उसको एटलीस्ट एक बार उस परफॉर्मा को जरूर देखना, अगर अच्छा लगे तो अप्लाई कर लेना। वैसा resume हर कोई नहीं बना के जाता है। हम चलते हैं आगे students. Then you are writing a so short line, a favourable decision will oblige me. If you want to write you can. अगर आपको लगता है नहीं sir, hope to hear from you soon, a favourable decision will oblige me, ये अट्रैक्ट नहीं करते सर, कोई बात नहीं, आप ये छोड़ भी सकते हैं, मगर ऐसी लाइन मुझे ज्यादा अच्छी लगती है बजाय hope to hear from you soon. इसकी जगह अगर आप ये लिखते हैं favourable decision will oblige me, अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। अब स्टूडेंट दो तीन बातें मैंने आपके लिए लिखी है, अगर आप उनको ध्यान से समझ लो तो शायद आप application के अंदर और अच्छा इंप्रेशन डालोगे। फर्स्ट थिंग स्टूडेंट्स, आप अपने application के अंदर अपना फोन नंबर दीजिए, बहुत जरूरी है, क्योंकि जब कभी इंटरव्यूअर को आपकी जरूरत पड़ती है, वो आपके resume से सबसे पहले आपको मालूम है क्या ढूंढता है, आपका नंबर। और आपका नंबर ऐसी जगह पे लिखा होता है जहां वो बेचारा ढूंढता रहता है, ढूंढता रहता है, कहां कहां कहां। तो प्लीज दो बार लिखा हुआ बेनिफिट ही देगा आपको, लॉस नहीं देगा, और इंटरव्यूअर की नजरों में रहेगा, अच्छा नीचे आप नंबर है, राइट। तो whenever you are writing anything, your sincere, your sincerely, एक बात का ध्यान रखिए, योर्स में अपोस्ट्रोफी एस मत लगा देना, क्योंकि ये ग्रामेटिकली रॉन्ग हो जाता है। अब स्टूडेंट जब लास्ट में आपने अपना नाम लिखा, उसके नीचे आप अपना एड्रेस लिखकर नीचे नंबर भी दे सकते हैं। अगर आप कहते हैं सर application में एड्रेस देते हैं, नहीं देते, आप मत दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नंबर दे सकते हैं, आपको कोई मना नहीं करेगा। लास्ट जब मैंने इसका फर्स्ट पार्ट बनाया था application का किसी टाइम में, जिसका लिंक मैं आपको बीच में इस एक्सप्लेनेशन में दूंगा, लास्ट में भी रखूंगा, उस पर्टिकुलर के अंदर मैंने आपको एक बात बताई थी स्टूडेंट, डेट से रिलेटेड। तो मेरे बहुत से बच्चों ने मुझसे डेट से रिलेटेड क्वेश्चनिंग करी थी, तो मैं आपको बता दूं date is very mandatory. You can write just where you are writing to the manager whatever and just instead of this place, और you can write at the last again this place, that is best right, but everything should be in left align. बाकी हर चीज आपकी लेफ्ट अलाइंड होनी चाहिए, हर चीज। आप कहेंगे सर देखिए आपने यहां सर मैडम लिखा है, तो नहीं नहीं मुझे यहां लिखना है, ये तो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको एक पैटर्न, इसलिए मैंने प्रोफाइल यहां लिख दिया, अदरवाइज जो application चलेगी वो बिल्कुल लेफ्ट अलाइंड होनी चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट थिंग। एंड एक और बात बता दूं जो मैंने यहां नहीं लिखी, that is hand written. Hand written must है स्टूडेंट, वो इसके अंदर आपकी बहुत सी बातें देखता है। सबसे पहले वो देखता है कि आपकी हैंडराइटिंग कैसी है, दूसरी बात वो आपकी ये देखता है कि आपके लिखने में गलतियां कितनी आ रही है। तो प्लीज अगर आपको लगता है मेरे application में गलतियां हैं तो मैं इसको दोबारा बना लूं, ज्यादा अच्छा है। एक शब्दों को बिठाना सीखो, अच्छे से बिठाइए। बहुत से लोग हैं ना ऐसे उड़ा देते हैं शब्दों को, वो भी इंप्रेशन नहीं पड़ता, इंपेशंस का पता लग जाता है बच्चे के लिखने के तरीके से। तो प्लीज आप इस बात का ध्यान रखेंगे, हल्की सी मिस्टेक्स है दोबारा बना लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, no problem at all. Next comes your date which I will explain you. Next it should be handwritten. तो ये पॉइंट्स भी आपको अच्छे लगेंगे और मोबाइल नंबर फिर से प्रेशराइज करूंगा आपको, देना मत भूलना। I hope student ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप इसके जो पैटर्न है, जो कुछ बातें, कुछ वर्ड्स है, अगर आप देखना चाहें तो please I am providing you the links, you can write anything. और अगर कोई वर्डिंग्स आपको नहीं समझ में आए तो आप अच्छे से इसे देख सकते हैं। And hope you like this lecture. Thank you very much. Enjoy your life.